हरे क्रिश्ना हर महीने क्रिश्न और शुक्ल पक्ष की त्रेयोदिशी तीथी को प्रदोशुरत रखा जाता हैं जो महादेव को समर्पित है इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की अराधना की जाती है भार्मिक माननेता है कि प्रदोश्वरत करने से साधक के सुख और सभागे में वृध्धी होती है वहीं प्रदोश्वरत की पूजा बिना कथा पाट के अधूरी मानी जाती है तो चलिए आज इस पावन तिथी पर इस कथा का मिलकर श्रवन करते हैं प्राचीन काल में एक करीब पुजारी हुआ करता था उस पुजारी की मृत्यों के बाद उसकी विद्वा पत्नी अपने भरन पोशन के लिए पुत्रों को साथ लेकर भीख मांगती हुई शाम तक घर वापस आती थी एक दिन उसकी मुलाकात भी धर्वदेश की राजकुमार से हुई जो की अपनी पिता की मृत्यों के बाद दर दर भटकने लगा था उसकी यहालत पुजारी के पत्नी से देखी नहीं गई। वह उस राजकुमार को अपने साथ अपने घर ले आई और पुत्र जैसा प्यावार करने लगी। एक दिन पुजारी की पत्नी अपने साथ दोनों पुत्रों को शान्डेले रिषी के आश्रम ले गई। वहां उसन रिशी से सिुची के प्रदोश्व्रत की कथा एवं विधी सुनी। तथा घर जाकर अब वह भी प्रदोश्व्रत करने लगी। एक बार दोनों बालक वन में गूम रहे थे। उन में से पुझारी का बेटा तो घर लोट आया। परंतु राजकुमार वरन में ही रह गया. उस राजकुमार ने गंधर्व कण्याओं को कृड़ा करते हुए देखा, तो उनसे बात करने लगा. उस कण्या का नाम अंशु मती था. उस दिन वह राजकुमार घर देरी से लोटा. राजकुमार दूसरे दिन फिर से उसी जगह पहुचा जहां अंशुमती अपने माता पिता से बात कर रही थी तभी अंशुमती के माता पिता ने उस राजकुमार को पहचान लिया तथा उनसे कहा कि आप तो विधर्व नगर के राजकुमार होना आपका नाम धर्म गुप्त है अंशुमती के माता पिता को वह राजकुमार पसंद आया और उन्होंने कहा कि शिच्ची की कृपा से हम अपनी पुत्री का विवा आपसे करना चाहते हैं क्या आप इस विवा के लिए तयार हैं राजकुमार ने अपनी स्विक्रिती दे दी तो उन दोनों का विवा संपन हुआ बाद में राजकुमार ने गंधर्व की विशाल सेना के साथ विधर्व पर हमला किया और घमासान युद्ध कर विजय प्राप्त की तथा पत्नी की पुत्र के सभी दुख वह दरित्रता दूर हो गई और वे सुख से अपना जीवन व्यतीत करने लगे एक दिन अंशुमती ने राजकुमार से इन सभी बातों के पीछे का कारण और रहस से पूछा तब राजकुमार ने अंशुमती को अपने जीवन की पूरी बात बताई और साथ ही प्रदोश व्रत का महत्व भी उसी दिन से प्रदोश व्रत की प्रतिष्ठा वह महत्व बढ़ गया और अथा मानेता नुसार लोग यह व्रत करने लगे कई जगों पर अपनी श्रद्धा के अनुसार इस तरी पूरुष दोनों ही यह व्रत करते हैं इस व्रत को करने से मनुष्य के सभी कष्ट और पाप नश्ठ हो जाते हैं एवं मनुष्य को अभिष्ट की प्राप्ती होती हैं